हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ मछली खाने के फ़ायदे और नुकसान। उसके पहले मैं आपको बताऊंगी मछली में कौन से न्यूट्रिएंट्स और कौन से विटामिन्स पाए जाते हैं, मछली खाना हमारे हेल्थ के लिए क्यों फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, आप चैनल पर नए हैं तो पहले सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मछली में पाए जाने वाले पोषक तत्व शरीर में एक स्वस्थ संतुलन बनाए रखते हैं और सभी प्रकार की प्रमुख बीमारियों से लड़ने में मदद करते हैं। मछली में ओमेगा थ्री फैटी एसिड और विटामिन डी अच्छे अमाउंट में पाए जाते हैं। मछली खनिजों का एक बड़ा स्रोत होती है, जैसे protein, calcium, phosphorus, iron, sodium, magnesium, potassium, zinc और विटामिन बी टू, बी ट्वेल्व भी अच्छे मात्रा में पाई जाती है। नाउ मछली खाने के फायदे। नंबर वन, मछली कैंसर से बचाव में फ़ायदेमंद होता है क्योंकि मछली में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होता है जो एंटी इन्फ्लामेटरी होता है। ये कैंसर के रिस्क को कम करने में मदद करता है। नंबर टू, मछली आंखों के लिए बेहद फायदेमंद होती है क्योंकि इसमें विटामिन ए पाया जाता है जो आंखों के लिए महत्वपूर्ण होता है। नंबर थ्री, दिल के दौरे से बचाव में फायदेमंद क्योंकि मछली में सेचुरेटेड फैट नहीं होती है। इस वजह से यह आपके स्वास्थ्य और और विशेषकर हृदय के लिए अत्यधिक लाभदायक है। नंबर फोर, बालों के लिए फायदेमंद। मछली में विटामिन ई पाया जाता है। विटामिन ई एक एंटीऑक्सीडेंट है जो स्किन और बालों के लिए महत्वपूर्ण होता है। नंबर फाइव, दिमाग को तेज बनाने में फायदेमंद। मछली में ओमेगा थ्री फैटी एसिड के अलावा डीएनए भी होता है जो दिमाग के विकास और स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण होता है। मछली में विटामिन बी ट्वेल्व भी होता है जो न्यूरोलॉजिकल हेल्थ के लिए महत्वपूर्ण होता है। नाउ स्वस्थ आहार के रूप में प्रति सप्ताह कम से कम दो बार मछली खाना चाहिए। अब मैं आपको बताऊंगी मछली खाने के नुकसान। मछली खाना बहुत ही फायदेमंद होता है, लेकिन हद से ज़्यादा मछली खाने से आपको बचना चाहिए क्योंकि जितना इसका फायदा होता है उससे थोड़ा नुकसान भी होता है। नाउ मछली में काफ़ी मात्रा में सोडियम होता है जो आंत का बैलेंस बिगाड़ सकता है, जिसकी वजह से सूजन, कब्ज और पाचन संबंधित दिक्कतें हो सकती है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में बताइए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए।